अस्सलाम वालेकुम, welcome आप सभी का इस नए वीडियो में। तो जैसे आप सभी को पता है कि JKBOPEE ने कल बीएससी नर्सिंग, बीएससी पैरामेडिकल और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज के राउंड टू काउंसलिंग की नोटिफिकेशन जारी की थी। इस बीच जिन कैंडिडेट्स के 20 या 20 के अबोव पॉइंट्स एंट्रेंस में है वो सारे कैंडिडेट जो है वो काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है। तो इसी को देखते हुए यहाँ पे आज एक और नोटिफिकेशन यहाँ पे आई है, जिसमें यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख भी रहोगी एक अमेंडमेंट जो हमारी बीएससी नर्सिंग के राउंड टू काउंसलिंग की नोटिफिकेशन आई थी, उसमें कुछ अमेंडमेंट्स यानी कुछ चेंजेस किए हुए हैं उन्होंने। तो वो क्या है वो मैं इस वीडियो में समझाऊंगा। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसके आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और उसके साथ साथ हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे इस नोटिफिकेशन के बारे में। तो देखिए मैंने आपको ऑलरेडी सेकंड राउंड के बारे में सारा कुछ समझा दिया। अगर आपको फिर भी किसी भी टॉपिक की वीडियो चाहिए आप मुझे बता सकते हैं, मैं कल दिन में उसको आपको समझा दूंगा, सारा कुछ मैं आपको समझा के रखूँगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपने टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम आए हैं बोपी की वेबसाइट पे। इधर यहाँ पे अगर आप देख लोगे नीचे यहाँ पे आपको दिख रहे होगे सेकंड राउंड की काउंसलिंग की नोटिफिकेशन। इसके ऊपर यहाँ पे अगर आप देख लोगे इसमें यहाँ पे देख लीजिए आप कि जो बीएससी नर्सिंग की राउंड टू काउंसलिंग में इसमें कुछ चेंजेस हुए हैं, इसके हवाले से ये जो नोट्स आई है हम इसको यहाँ पे डाउनलोड करके आपको दिखा देते हैं। नोटिफिकेशन यहाँ पे डाउनलोड हो रही है, थोड़ा सा टाइम इसमें लगेगा क्योंकि इंटरनेट शायद मेरा स्लो चल रहा है। तो नोटिफिकेशन यहाँ पे हमारी डाउन डाउनलोड हो रही है। तो काउंसलिंग जो आपकी है वो पहले आपने वो देखा कि उसमें पहले कैटेगरी वाले कैंडिडेट्स की काउंसलिंग होगी, उसके बाद रिजर्व जो ओपन मेरिट के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए होगी, वो मैंने ऑलरेडी समझा दिया है। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे नोटिफिकेशन दिख रही होगी, मैं इसको जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये देख लीजिए आप, थोड़ा सा फिट कर लेता हूँ इसको ताकि अच्छे से, हाँ ये देख लीजिए आप, डेट देख सकते हैं आप, दो तारीख की डेट है, आज ये वेबसाइट पे अवेलेबल हो गई थी। तो इसमें यहाँ पे आप देख लीजिए कि कुछ चेंजेस यहाँ पे इन्होंने इसमें यहाँ पे नोटिफिकेशन में किए हैं। इसमें क्या कुछ चेंज इन्होंने किया, आप देखिए ये जो ही नोटिफिकेशन आई मैंने ग्रुप में भी भेजी थी, तो स्टूडेंट अब कंफ्यूज होने की यार ये क्या है, अभी तो कल नोट्स आई थी, अब इसमें क्या कुछ चेंज किया इन्होंने। ये कोई बड़ा मसला यहाँ पे नहीं है। देखिए इसमें इन्होंने क्या कहा कि कुछ चेंज इन्होंने इसमें किए हैं। क्या चेंज किया है कि देखिए the eligible candidate who participated in the first round of counselling but couldn't get a seat during round one counselling, ठीक, और the eligible candidates who didn't participate in the round one of the counselling shall be eligible for second round और mop up round of counselling. यानी कि इसमें उन्होंने कहा कि वो सारे कैंडिडेट एलिजिबल है राउंड टू के लिए जिन कैंडिडेट्स ने राउंड वन में पार्टिसिपेट किया था लेकिन कम मार्क्स की वजह से उनको कोई सीट नहीं मिली, सीट नहीं मिली, तो वो कैंडिडेट राउंड टू के लिए एलिजिबल हैं। और उसके साथ साथ वो कैंडिडेट भी एलिजिबल होंगे जो राउंड वन में एलिजिबल थे लेकिन वो जो है वो काउंसलिंग में उन लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया, उन्होंने ऑनलाइन काउंसलिंग नहीं की, तो वो सारे कैंडिडेट अब जो है वो राउंड टू में एलिजिबल है यहाँ पे। इसी के हवाले से ये नोट्स इन्होंने जारी किया। हालांकि ये ऑलरेडी भी जो है वो होता है कि अगर पहले राउंड में आपने पार्टिसिपेट किया आपको सीट नहीं मिली तो आप राउंड टू में जा सकते हैं, या पहले राउंड में आपने पार्टिसिपेट ही नहीं किया तो आप राउंड टू में यहाँ पे जा सकते हैं। इसी को यहाँ पे इन्होंने इसमें नोट नोट्स में फिर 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 से मेंशन किया है। बाकी इसमें आप कोई कंफ्यूज मत हो जाओ, टेंशन बिल्कुल भी मत लो। तो ये जस्ट जो एक नोट्स है जो मैंने आपको समझा दिया क्या कुछ इसमें है, बाकी कोई बड़ा मसला नहीं, कोई काउंसलिंग में कोई चेंज नहीं है, कोई डेट्स चेंज नहीं हुई है, सारा कुछ एज इट इज़ वही है जो मैंने आपको समझा दिया है। अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए, जैसे आपका अपग्रेडेशन का वीडियो है, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का प्रोसीजर क्या रहेगा, आपका जो है वहाँ पे काउंसलिंग का फॉर्म किस तरह से फिलअप करना, अगर इन टॉपिक के उस पर आपको वीडियो चाहिए आप मुझे बता सकते हैं। मैं दो तीन वीडियोस डाल के आपको सारा कुछ क्लियर करूंगा, ताकि जब आप काउंसलिंग में चले जाओगे आपको कोई भी दिक्कत वहां पे आनी नहीं चाहिए। ठीक, तो फिलहाल मैं वीडियो को यहीं पे खत्म कर लूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको अपग्रेडेशन का प्रोसेस समझाऊंगा, कैसे करना क्या करना, वो सारा मैं आपको अपकमिंग वीडियो में समझाऊंगा। फिलहाल जो अपडेट था वो मैंने आपको बता दिया। बाकी इस नोटिफिकेशन की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल वीडियो को यहीं पर खत्म कर लेंगे। कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन है मुझे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में।